नमस्कार दोस्तों, मैं हूं घनश्याम और आप देख रहे हैं ghanshyamtech. दोस्तों बैंक निफ्टी की एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। इसमें हम बैंक निफ्टी और बैंक निफ्टी से जुड़े हुए स्टॉक्स के बारे में चर्चा करते हैं, सीखते हैं, समझते हैं कि क्या लेवल इंपॉर्टेंट है बैंक निफ्टी के लिए और जो स्टॉक्स बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं उनके लिए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों देखिए यहाँ पे कंटिन्यू हम दो दिन से तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे यहाँ पे क्लोज कर रहे हैं। आज भी देखिए हम तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे ही क्लोज करें, लेकिन जो हमारी कल की क्लोजिंग थी, कल की क्लोजिंग हमारी यहाँ पे देखिए वो है तीस हज़ार चार सौ पचपन की और आज की क्लोजिंग है हमारी तीस हज़ार चार सौ बत्तीस की। जो कल का लो लगा हुआ था वो लगा था यहाँ पे तीस हज़ार चार सौ तीस का और आज का लो हमारा लगा हुआ है तीस हज़ार तीन सौ तीस का। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल इसलिए है क्योंकि यहाँ पे देखिए जो दो सौ एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हमारा है, जो दो सौ हमारा सिंपल मूविंग एवरेज है वो इसी लेवल के आसपास में है, यानी तीस हज़ार दो सौ के आसपास में है। तो ये तीस हज़ार दो सौ से लेकर तीस हज़ार तीन सौ के बीच में एक स्ट्रांग एक सपोर्ट का काम करेगा। यहाँ पे ये दो सौ डी में आ रहा हमारा लगभग थर्टी टू हंड्रेड के पास में आ रहा है। इसके नीचे कंटिन्यू अगर ये क्लोज करना स्टार्ट, पहले इसके नीचे क्लोज है तो हमारा टारगेट अभी यही होगा तीस दो सौ के आसपास का। अगर कल ये वापस तीस पाँच सौ बीस पाँच सौ तीस के ऊपर क्लोज नहीं करता है तो शायद पहले ये लेवल टच करेगा ये तीस हज़ार दो सौ का, और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि किस तरह की मोमेंटम या किस तरह की कैंडल यहाँ पे ये बनाता है। तीस हज़ार दो सौ इसके लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसलिए भी है क्योंकि कंटिन्यू इसको ये रिस्पेक्ट देता है, जब ऊपर जा, जाते वक्त भी रिस्पेक्ट देता है, जल्दी इसको क्रॉस नहीं करता है और क्रॉस करता है तो एक हज़ार पॉइंट की तेजी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। उसी तरह से जब भी ये नीचे की तरफ गिरता है, यहाँ पे देखिए कंटिन्यू इसी लेवल के पास देखिए सपोर्ट यहाँ पे लिया, one two three four five time यहाँ पे सपोर्ट लिया, उसके बाद हम ब्रेक कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम कंटिन्यू शायद इसको सपोर्ट लेके ऊपर जा सकते हैं, या जब इसको ब्रेक करने का मतलब है कि थाउजेंड पॉइंट का मोमेंटम मुझे नीचे की साइड में दिखेगा। जब भी ये इसको ब्रेक करता है कम से कम वन थाउजेंड पॉइंट का यहाँ पे मोमेंटम नीचे की तरफ आपको जरूर मिल जाएगा बैंक निफ्टी में, अगर इसके लो को आप देखना स्टार्ट करेंगे तो। इंपॉर्टेंट लेवल है क्योंकि दो सौ डी एम ए है तो इसको ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे ट्रेड आपका उतना क्लियर कट व्यू नहीं मिलेगा और वॉलेटिलिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा आते हुए बढ़ जाएगी, तो उस पर भी नज़र रखिएगा। हो सकता है कि दस मिनट में ही आपको डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर, दस मिनट में ही डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट नीचे की तरफ मूवमेंट यहाँ पे करते हुए दिख सकता है। तो इन चीज़ों पर नज़र बना के रखिएगा अगर आप इस पे बैंक निफ्टी का ट्रेड ले रहे हैं, इस समय बैंक निफ्टी फ्यूचर पे ट्रेड ले रहे हैं तब। अब कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल वही है, फिर से ये यहाँ पे मान के चलिए कल वापस अगर ये फिर से यहाँ पे आते हैं, वापस अगर फिर से फिर से कल तीस चार सौ का लेवल ब्रेक करेगा तो वापस फिर से कल का जो आज का लो लगा है वही टेस्ट होगा, यानी तीस हज़ार तीन सौ के लेवल, फिर उसके बाद तीस हज़ार दो सौ के लेवल, पाँच सौ बीस के ऊपर फिर से सस्टेन करेगा तो फिर से जो आज का लेवल है छह सौ वही हमारा टारगेट होगा। जैसे कल भी मैंने बोला था कि पाँच सौ बीस के ऊपर सस्टेन करेगा तो हमारा टारगेट छह सौ और सात सौ का। देखिए एक टारगेट होने के बाद जब उसके ऊपर सस्टेन करता है तब हम दूसरे टारगेट के बारे में सोचते हैं। तो यहाँ पर आज की कुछ खास मूवमेंट नहीं हुई, तो शायद कल की मूवमेंट एक बड़ी मूवमेंट हो चुकी थी तो मार्केट ने आज ऑब्जर्व किया है। कल देखते हैं किस साइड की मूवमेंट यहाँ पे देखने को मिलती है।
तो चलिए अब देखते हैं कि बैंक निफ्टी में ऐसे कौन से स्टॉक्स हैं जो बैंक निफ्टी को ऊपर या नीचे ले जाने में मदद करेंगे। पहला स्टॉक्स है हमारा एक्सिस बैंक, जो कि क्लियर कट व्यू यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। इसमें जैसा कि मैंने बोला था कि जैसे ये तीस के ऊपर निकलेगा तब, सॉरी ये जैसे कल की क्लोजिंग यहाँ पे इसने दी थी सात सौ पच्चीस की क्लोजिंग थी, तो सात सौ तीस सात सौ बत्तीस के ऊपर निकलने पे ये सात सौ चालीस के लेवल, इस जगह पे ये बार बार। तो हमारा पहला स्टॉक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक देखिए उसी जगह पे घूम रहा है, यहाँ पे कोई क्लियर कट व्यू आप नहीं ले सकते हैं, कोई क्लियर कट ट्रेंड यहाँ पे हमें नहीं दिख रहा है। यहाँ पे क्लियर एक चीज़ समझ में तब आएगी जब ये वापस सात सौ दस के आसपास आता है, तो यहाँ पे किस तरह की सिचुएशन डेवलप होती है उसके बाद हम इस पर आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि इसको हमें बाइंग करना है या सेल करना है। फिलहाल यहाँ के लिए अभी कोई क्लियर कट व्यू नहीं है। अगर आपकी इंट्राडे सेटअप में बैठता है तो जरूर आप कर सकते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ पर भी देखिए कंटिन्यू नीचे की तरफ ही ये स्टॉक चलता हुआ चला जा रहा है, तो जिन्होंने शॉर्ट किया होगा उनके लिए टारगेट जो निकल के आएंगे मेरे ख्याल से अठहत्तर के होंगे। उस कंडीशन में आपको जो एस एल रखना पड़ेगा वो इक्यासी का क्लोजिंग रखना पड़ेगा। बैंक ऑफ इंडिया में भी वही सिचुएशन यहाँ पर भी बन रही है, तो जिसके पास पोजीशन है स्टॉप लॉस आप उनसठ का जरूर कर लीजिएगा। केनरा बैंक कंटिन्यू जैसा कल भी बोला था कि लो को ब्रेक करेगा तो हमें यहाँ पे एक से डेढ़ परसेंट की मूवमेंट जरूर मिल जाएगी। तो अब किसी ने शॉर्ट करके रखा हुआ है तो stop loss one sixty five fifty का जरूर यहाँ पे लगा के बैठिए। डी सी बी में हमारा कोई व्यू नहीं था। फेडरल बैंक वेट करेंगे, फेडरल बैंक का हम लोग अभी किस तरह की मूवमेंट यहाँ पे मिलती है, क्लियर कट यहाँ भी नहीं है। एच डी एफ सी देखिए बारह सौ को कंटिन्यू सपोर्ट यहाँ पे ले रहा है। जैसे कल मैंने बोला था कि बारह सौ के नीचे अगर ये कंटिन्यू ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो तरफ ग्यारह सौ नब्बे और ग्यारह सौ अस्सी का दे सकता है। तो देखिए बारह सौ के आसपास ही आके इससे क्लोजिंग दी है। अब कल के लिए इंपॉर्टेंट है कि ग्यारह यानी डबल वन नाइन सेवन के नीचे अगर ट्रेड करे तो आप वन टू जीरो थ्री का स्टॉप लॉस लगाइए और one double one nine zero और डबल वन एट फाइव के टारगेट के लिए आप इसे शॉर्ट कर सकते हैं H D F C bank को। आई सी आई सी आई बैंक यहाँ पर भी देखिए क्लियर कट कोई व्यू यहाँ पर भी नहीं है, लेकिन हाँ कल मैंने बोला था अगर आज के लो के नीचे निकलेगा तो शायद ये बाईस तक जा सकता है, जो कि इसने आज गया नहीं, पच्चीस से ही स्टॉक घूम गया है। तो यहाँ पर क्लियर कट व्यू यहाँ पर भी हमें नहीं मिल रहा है। तो तो हम देखेंगे जब ये पाँच सौ बीस के आसपास में आएगा तब इस पर हम रिव्यू करेंगे कि किस तरह की मोमेंटम हमें यहाँ पे ट्रैक करना है बाइंग साइड में या सेल साइड में। दोस्तों अगर आप भी हमारे सपोर्ट ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक के जरिए जाके आपको जीरोधा में अकाउंट ओपन करना है और अकाउंट ओपन होने के बाद में आप हमारे सपोर्ट ग्रुप से जुड़ सकते हैं। अगला स्टॉक है हमारा I D B I bank. यहाँ पर तो क्लियर कट वही व्यू है मेरा कि इसको सेल कर दीजिए, इसको देखिए मत। इंडसइंड बैंक जैसा कि लॉन्ग टर्म यानी बड़ा टारगेट मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है इस पे एक हज़ार का। ध्यान रखिएगा ये जब तक बारह सौ बीस बारह सौ तीस के ऊपर अब क्लोज नहीं करेगा एक मोमेंटम इसमें आएगा नहीं। बड़ा जो हर्डल है वो इसके पास अब तेरह सौ रुपये का बड़ा हर्डल है और बारह सौ एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस यहाँ पे बारह सौ बीस का इसको मिलेगा। नीचे की तरफ अगर ये क्लोज करना एक बार स्टार्ट कर दिया ग्यारह सौ बीस के नीचे तो स्टॉक बहुत जल्दी एक हज़ार साठ के लेवल भी दिखाएगा। पहले कोटक बैंक, यहाँ पर कोई व्यू नहीं है, क्लियर कट कोई ट्रेंड नहीं है, ये भी नो ट्रेडिंग जोन में है, तो यहाँ पर भी कोई ट्रेड लेना रिस्की होगा क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि क्या कर सकता है ये। जब एक बार क्लियर हो जाता है तो चीज़ें समझ में आएंगी। क्लियर कब होगा, जब ये सत्रह सौ पैंतीस के ऊपर क्लोज करना स्टार्ट करेगा तभी यहाँ पे हमारा क्लियर कट व्यू यहाँ पे मिलेगा कोटक बैंक में। ओरिएंटल बैंक, यहाँ पर भी जैसा कि बताया कि पोजीशन को बेच दीजिए और दूसरे बैंकों में शिफ्ट हो जाइए। पी एन बी, यहाँ पर भी शॉर्ट नीचे की तरफ पचास का टारगेट हमारा हो चुका है, तो अब जिसके पास पोजीशन है वो पचास पॉइंट पाँच यानी पचास रुपये पचास पैसे का स्टॉप लॉस लगा के पोजीशन में बने रह सकते हैं। आर बी एल बैंक, यहाँ भी देखिए तीन सौ के नीचे ये क्लोज करने के लिए तैयार नहीं है, दो सौ सत्तानवे के नीचे क्लोज करेगा तो एक अच्छी मूवमेंट यहाँ पे नीचे की साइड में देखने को आपको मिल सकती है। तो इंतजार कीजिए किस दिन ये दो सौ सत्तानवे के नीचे क्लोज करेगा या कंटिन्यू दो सौ सत्तानवे के नीचे ट्रेड करेगा, तब इसको हम देखेंगे। S B I strong resistance, ये ट्रेंड लाइन ही है, यानी तीन सौ तीस तीन सौ बत्तीस एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है यहाँ पे। इसके ऊपर क्लोज करने के बाद ये तीन सौ पैंतालीस और तीन सौ साठ के लेवल भी दिखा सकता है, तो नज़र बना के रखिएगा कि किस दिन ये तीन सौ तीस तीन सौ बत्तीस के ऊपर क्लोज करेगा तो नेक्स्ट डे हमारे लिए बेस्ट ट्रेडिंग आइडियाज रहेगा S B I. Syndicate bank, यहाँ पर कोई व्यू नहीं है तो छोड़ दीजिए। यूनियन बैंक को शॉर्ट में जिसके पास पोजीशन है, अब आज के हाई का स्टॉप लॉस लगा के यहाँ पे आप बैठे रहिए। यस बैंक कुछ नहीं करना है, छोड़ दीजिए। यहाँ पे इंडियन बैंक में भी वही सिचुएशन यहाँ पर भी बनी हुई है, तो इंतजार कीजिए इंडियन बैंक में भी। अब चलिए देख लेते हैं कि हमें बैंक निफ्टी कल कहाँ पे बाइंग और कहाँ पे सेल करना है। दोस्तों अगर आपके पास भी पहले से जीरोधा का अकाउंट है और आप हमारे सपोर्ट ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल पे जाइए, वहां से एंजल ब्रोकिंग का लिंक है, तो वहां से आप जाके एंजल ब्रोकिंग में अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और अकाउंट ओपन होने के बाद उसमें अगर आप एक ट्रेड कर लीजिए, उसके बाद ट्रेड का स्क्रीनशॉट और लॉगिन आईडी का स्क्रीनशॉट हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भेज दीजिए, जिससे फिर मैं आपको अपने सपोर्ट ग्रुप में ऐड कर लूँगा। जिसके पास जीरोधा का अकाउंट पहले से है ये उनके लिए है, और जिनके पास अगर नया अकाउंट ओपन करना है तो मैं प्रेफर करूँगा कि पहले आप जीरोधा में ही ओपन करें। अगर आपके पास है, अगर जुड़ना चाहते हैं हमसे तब आप ओपन कीजिए, अगर आपको मुझसे नहीं जुड़ना है तो बिल्कुल आप जीरोधा है, जीरोधा बेस्ट है, आप उसमें ही ट्रेड करते रहिए। दोस्तों हम बैंक निफ्टी को बाइंग करेंगे, तीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकलता है तब हमारा फर्स्ट टारगेट होगा तीस हज़ार छः सौ का, सेकंड टारगेट होगा तीस हज़ार सात सौ का और थर्ड टारगेट होगा हमारा तीस हज़ार आठ सौ का। स्टॉप लॉस होगा हमारा तीस हज़ार चार सौ का। अगर ये नीचे की तरफ तीस हज़ार चार सौ को ब्रेक करता है तो हम इसे सेल करेंगे। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा तीस हज़ार तीन सौ का, सेकंड टारगेट होगा तीस हज़ार दो सौ का और थर्ड टारगेट होगा तीस हज़ार सौ का। स्टॉप लॉस होगा हमारा तीस हज़ार पाँच सौ का।
दोस्तों ये वीडियो मैं सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से बनाता हूं, तो आप वीडियो को देखिए, समझिए, सीखिए। और मेरे दूसरे चैनल पे मैंने एक वीडियो डाली है, तो उस वीडियो को भी जा करके ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलती रहेंगी, तो उस जानकारियों को आप अपने ट्रेडिंग लाइफ में इम्प्लीमेंट कीजिए। धीरे धीरे चीज़ों को समझना स्टार्ट कीजिए, सीखना स्टार्ट कीजिए। देखिए ये सारी चीज़ें एक दिन में नहीं होती है। ट्रेडर यहाँ पे आता है, उसे लगता है एक दिन, दो दिन, पाँच दिन हमने मेहनत कर दी तो अब हमें यहाँ पे पैसा मिलना ही चाहिए, तो ऐसा नहीं होगा। कंटिन्यू आपको प्रैक्टिस करते रहनी पड़ेगी, निरंतर आपको साल डेढ़ साल मेहनत करते रहनी पड़ेगी, तब जाके उस मेहनत का रिजल्ट आपको दिखना स्टार्ट होगा। तो एक दो दिन या दस दिन या एक महीने की प्रैक्टिस के लिए आप मार्केट में आ रहे हो तो मेरे ख्याल से आप बिल्कुल मत आओ। यहाँ पे आप अपना टाइम और पैसा दोनों बर्बाद करोगे, तो वो टाइम और पैसा किसी दूसरी जगह पे आप लगाओगे तो शायद वहाँ से कुछ आपको रिटर्न मिल सके। ये प्रैक्टिस का काम है और कंटिन्यू आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करते ही रहना है, तभी यहाँ पे मार्केट में आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और नए मेहमानों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।